नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूब चैनल जानिशार ब्लागर में आज हम आपको दिखा रहे हैं बहराई जिले के डिगिया चावराहा से लेकल छाउनी चावराहा तक की शेर आपको हम करा रहे हैं ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो सौदिया चले गए बिदेश चले गए बहराई से और चले गए नहीं आप आते हैं तो आज हम उनको अपने यूटूब के वीडियो के माद्यम से दिखाना चाहते हैं कि आपका प्यारा बहराई से कितना बदल रहा है यह देखिए आप डिगिया चवराहा से बढ़ रहे हैं बीमार्ट की तरफ और यह देखिए स्टेशन माल गोदाम वाली रोड ऐसी है पता नहीं कब आप बहराई छोड़के गए होंगे अब देखिए आपकी पुराने शहर में कितनी भील्ड रहती हैं और जब आप छोड़के गए होंगे तो यह रिक्षा चलता था लेकिन आप यहां हर राटे से आटो चलते हैं और यह देखिए आपका फ्यारा डिग्या चौरहा सामने हैं और अगल बगल जो यह तालाब दाहने तरफ पड़ा था उसके बड़ी बड़ी फिल्डिंगे बन गई है यह आप देख सकते हैं और यहां पर यह टेक्सी खड़ी होती है इकवना और गिलोला के लिए उसके ब बगल में यह देखिए डिग्या चौरहा और डिग्या चौरहे के बगल में दाहिने हाथ पे बहराइज का सबसे बड़ा मॉल बीमार्ट है और यह सब देखिए बड़ी बड़ी बिल्डिंगे आपका बहराइज भी अब लखनों दिल्ली की तरीके से हो गया है और डिग्य और ये वही आपका पुराना पिट्रोल पंप अभी भी है यहां उतनी ही भीड रहती है जितनी पहले रहती थी और ये देखे इस बिल्डिंग में खुल गया है रेमंड का सुरूम जहां आप एक हजार से लेके और बीस हजार तक पैंट शेट के कपड़े खरी सकते हैं और य यहां जहां कभी खाले मैदान हुआ करता था वहां बड़ी बड़ी बिल्डिंगे बन गई हैं और यह आ गया आपका इस्टेशन तिराहा आपके प्यारे इस्टेशन तिराहे का नाम अब अग्रिशेम चौक कर दिया गया है और फिर आप आगे बढ़ते हैं यह देखे कित जियाएसी पहुंचने वाले हैं हमारे बाएं हाथ पर जियाएसी स्कूल है यह देखिए और दाहिने हाथ पर पहुंच गये हैं आप इसे परले गेंद घर कहते थे इसमें डियाए उस आफिस बियास से आफिस जिला बुस्तकाले है और अब आपकी एक किलो मीटर यात्रा पूरी हो रही है और आप पहुंचने वाले हैं च्छावनी चौराहा आपका अपना बहराइच बदलता हुआ धीरे धीरे लखनों और दिल्ली की तरह बिल्डिंगें यहां भी बनती हुई और यह आगया आपका सामने च्छावनी चौराहा पंजाब निस्नल बैंक यह वीडियो आपको कैसा लगा बहराइच के बारे में और जानने के लिए मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और अपने प्यारे बहराइच के बारे में अधिक से अधिक जानकारी लेने के लिए मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंड करें और अगर आप कोई वीडियो चाहते हैं तो उसके बारे में भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं